हेलो एब्रिवान वेल्कम बैक टो इस्टेड इन डिवाट चैनल एंड टुड़ी वी आर गूइंग टुरी में कॉंसेप्ट आप दे एकोनोमी जो कि फैक्टर कॉस्ट बेसिक प्राइज और मार्किट प्राइज को समझना चाहते हैं तो आपको फैक्टर कॉस्ट को समझना जरूरिया और एक बार आपकोर कॉस्ट को समझत है तो यह दोनों कॉंसर आपके लिए आसान हो जाएंगी तो चेलिए सबसे पहले पैक्टर कॉस्ट के बारे में जानते हैं कि फैक्टर कॉस्ट है टेक्टर कॉस्ट है गदा किसी भी product का यह हम कि यह प्रोड़क्ट का यह हम लेबर di priority का जो टूटल कॉश्ट है उसको ही हम फैक्टर कोस्ट कहते हैं एक जांपल के माध्यम से समझेंगे और फिर जांपल के माध्यम से आपको आसानी से समझ में आ जाएगा देखिए किसी भी प्रोड़क्ट को बनने में सुपोई कोई यहां पर फैक्टरी है ऑके और फैक्टरी को और इंट्रिनर्ञ उपे तो इस तरीके से उसकी 40 रूप़ए कोच्ट होगी उस इस पर्टिक्लर सोब बनाने में तो इस तरी के से ये cost of production होगे जिसको हम factor cost भी करेंगे तो आसानी से आप इस चीज को समझ गिए अगर आप आसानी से इस चीज को समझ गए तब आप basic price को आप आसानी से समझ पाएंगे देखे कोई भी फैक्टी, कोई प्रोडक्शन करती है वो प्रोडक्शन किसी भी चीज का कर सकते है चाहिए वो सोप का करे, चाहिए किसी भी चीज का करे रिटर्जेंट का करे तो जब वो प्रोडक्शन करती है तो उस production पे taxes लगाए जाते हैं government के द्वारा तो उनको ही या exercise duty का जाता है या production tax का जाता है government उनमे subsidy भी देती है और tax भी लगाती है तो इस तरीके सामने देखा था जो factor cost थी वो 40 रुपे थी अब माली जी कि government production tax 10 रुपी लगा रही है और subsidy भी दे रही है साथ साथ उस factory माली को थी रुपे की तो इस तरीके से उस total sop का या उस sop का जो production या basic price है वो 47 रुपी हो जाएगा तो इस तरीके से आपने आसाने से basic price को समझा अगर आप यह चीज़ समझ गए हैं तो बिल्कुल भी आप आपको कटना ही नहीं होगी market price को समझते में देखें जो market price है हमने basic price में बढ़ चुके हैं basic price किसको कहते हैं यहां पे product tax लिखा है मैंने तो के production नहीं तो कोई भी जब factory कुछ भी production करती है तो उस पर taxes बनते और उस production करके जो product निकलते हैं वो market में जाते हैं तो उन product पे भी taxes लगाए जाते हैं जिन्हें की indirect taxes कहते हैं तो उन product पे जो taxes लगाए जाते हैं वही यह tax यहां पे market price में include किया जाता है तो सबसे पहले देखिए basic price हमारा 47 रुपी आ गया था उसके वाद जो product tax लग रहे है सुपूज वह फाइब रुपी का लग रहे है और प्रूडक्शन सबसेडी है वो पूर रुपे की दी जा रही है तो इस तरीकी से सुरी 47 में अगर हम 5 एड कर लेंगे तो यह हमारा 52 हो जाए और 52 में से टू अगर माइनस कर देंगे तो यह 50 रुपी हो जाएगा तो इस तरीके से आपने market price को समझा यहां पर तो आप market price को भी असरने से समझ गए है तो इस तरीके से हमारा tutorial था इस पर्टिकुलर सीरीज मे market price basic price and factor cost I hope आप यहां पर समझ पाए होंगे अगर आप यहां पर समझ पाए है आसाने से चीजों को तो प्लीज लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा थैंक्यू